Hi guys, welcome back to another video. Himachal Pradesh school शिक्षा बोर्ड ने आज 12 अगस्त 2024 को डीएलएड सत्र 2024-26 की फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग का शेड्यूल जारी कर दिया है। आपकी काउंसलिंग शुरू होगी 16 तारीख से फर्स्ट राउंड की और 31 तारीख चलेगी। मेरिट लिस्ट जारी कर दी है। सो इस वीडियो में हम जानेंगे कि आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको अपने तैयार रखने हैं, काउंसलिंग के टाइम आपको कौन से डॉक्यूमेंट ले जाने हैं, बायोडाटा फॉर्म कैसे भरना है, कहाँ से मिलेगा, कब आपको काउंसलिंग अटेंड करनी है, किसको गवर्नमेंट सीट मिलेगी, किसको प्राइवेट कॉलेज मिलेगा। इस वीडियो में हम इन सभी बातों को डिस्कस करेंगे। ज़्यादा लंबी वीडियो हम नहीं करेंगे इसको, दस पाँच से दस मिनट में इस पूरे टॉपिक को हम कवर कर लेंगे। ओके, सो आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। देखिए, काउंसलिंग आपकी मेरिट लिस्ट के अनुसार होगी। जिस प्रकार से आपका मेरिट लिस्ट में नेम होगा उसी दिन आपकी काउंसलिंग होगी। ओके, उसी दिन आपको काउंसलिंग अटेंड करनी है, जो कि यहाँ पे मेंशन भी किया है। मेरिट लिस्ट के अनुसार आपकी काउंसलिंग होगी। मेरिट लिस्ट में काउंसलिंग में भाग लेने वाले विद्यार्थियों या अभ्यर्थियों को निर्देश दिया जाता है कि वो वेबसाइट पर अपनी सूची के अनुसार ही काउंसलिंग अटेंड करें। जिस दिन आपकी काउंसलिंग के लिए आपको आने के लिए बताया है, जो डेट आपके रोल नंबर के सामने, आपके नेम के सामने मेंशन की गई है, उसी दिन आपको काउंसलिंग अटेंड करनी है। साथ ही यहाँ पे बताया अभ्यर्थी को अपने साथ बायोडाटा फॉर्म भर कर ले जाना होगा। बायोडाटा फॉर्म आपको वेबसाइट पे मिल जाएगा, मैं आपको Telegram पे भी अवेलेबल करवा दूंगा। वहाँ से आपको उसको प्रिंट करवाना है और आपको उसको भरना है। सिंपली एक फॉर्म होता है जिसमें आपका बायोडाटा फॉर्म फिल होगा। ओके, आपको डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पे बताया है, मूल शैक्षणिक प्रमाण पत्र जो कि इसमें रिक्वायर है, जो बायोडाटा फॉर्म में भी मेंशन किए होंगे उन्होंने, वो टेंथ प्लस टू बोनाफाइड। इसके अलावा यहाँ पे बोनाफाइड मूल निवासी हो गया, बोनाफाइड आरक्षित श्रेणी अगर आपकी कोई कैटेगरी है S C S T O B C, उप श्रेणी कोई सब कैटेगरी है आपकी, जैसे I R D P E W S, वो उस प्रकार की आपका सर्टिफिकेट है तो वो सर्टिफिकेट भी आपको ले जाना होगा। ओरिजिनल सर्टिफिकेट आपको ले जाने हैं, साथ में इनकी फ़ोटोकॉपी भी ले जानी है, जेरोक्स भी आपको करवा के ले जानी है। ओके, और इन्होंने बताया कि यहाँ पे कोई भी आपका डाउट होगा तो यहाँ पे दूरभाष नंबर, टेलीफोन नंबर दिया है, इस पर आप संपर्क कर पाएंगे, या आप हमसे भी डायरेक्ट कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, या आप वन टू वन Telegram पे भी हमें मैसेज कर पाएंगे। Telegram का लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, यहाँ पे भी आप देख सकते हो Telegram का नेम। मेरिट लिस्ट की अगर बात करें तो इस बार टॉपर कैंडिडेट्स को, जो टॉपर है एससी कैटेगरी के हैं, प्रियांश कुमार, इनको 95 मार्क्स हैं आउट ऑफ 100, बहुत अच्छा स्कोर किया है इन्होंने, 95 मार्क्स हैं। 16 तारीख को पहले ही दिन की इनकी काउंसलिंग होगी। प्रियंका 94 मार्क्स, तो 16 तारीख यहाँ तक 300 कैंडिडेट्स को पहले दिन आपकी काउंसलिंग 300 कैंडिडेट्स की हो जाएगी। आपकी काउंसलिंग ऑफलाइन होगी धर्मशाला में। अब आपके मन में एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि गवर्नमेंट डाइट में एडमिशन किस कैंडिडेट को मिलेगी, कहाँ तक इसकी कट ऑफ जाने के चांसेस हैं। तो इसके लिए आप यहाँ पे चार्ट देख सकते हो। गवर्नमेंट डाइट्स में टोटल 900 सीट्स हैं, टोटल 900 सीट्स हैं गवर्नमेंट डाइट में, जिसमें अनरिजर्व के लिए 252 सीट्स हैं अनरिजर्व के लिए। तो आप यहाँ से चेक कर सकते हो कि अगर आपका रैंक अनरिजर्व में अनरिजर्व में आपका रैंक अगर टॉप 252 में है अगर आप टॉप 252 में हैं तो आपको गवर्नमेंट डाइट डेफिनेटली मिल जाएगी। ये आपको मैनुअली ही चेक करना पड़ेगा। टॉप 252 कैंडिडेट्स को गवर्नमेंट सीट मिल जाएगी गवर्नमेंट डाइट में, जो कि अनरिजर्व कैटेगरी में है। ईडब्ल्यूएस की इसी प्रकार से 90 सीट्स हैं, 90 सीट तो टॉप 90 को ईडब्ल्यूएस का कोटे में सीट मिल जाएगी। डाइट वाइज यहाँ पे दिए हैं, जैसे डाइट बिलासपुर में 75 सीट्स हैं टोटल, जिसमें 24 अनरिजर्व के लिए हैं, 7 ईडब्ल्यूएस के लिए। इसी प्रकार चंबा में 100 सीट्स हैं, वहाँ पे अनरिजर्व के लिए 28 सीट्स हैं। डाइट सोलन में 75 है, यहाँ पे सेम 24 सीट्स हैं। सिरमौर में 100 है, तो यहाँ पे लेकिन अनरिजर्व के लिए 28 हैं, बाकी 28, 28, 28। लाहौल स्पीति में केवल 4 हैं, बाकी कांगड़ा में भी 28 है। 2018 तक इससे डबल हुआ करती थी सीटें, यानी 1800 टोटल सीटें हुआ करती गवर्नमेंट डाइट में, लेकिन 2018 के बाद सीटों को 50% कम कर दिया गया था। अब जैसे डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर में 75 सीटें हैं, तो 2018 तक यहाँ पे 150 सीटें हुआ करती थी टोटल। जैसे चंबा में 100 है तो उस समय यहाँ पे 200 सीट्स हुआ करती, तो ये 2018 के बाद यहाँ पे आधी करती है, 50% कम कर दी है सीट्स। तो आप अब चेक कर लें कि टोटल सीट्स कितनी हैं और आपका रैंक कितना है अपनी कैटेगरी में। अगर आपका उस, जैसे आप सी कैटेगरी में हैं और आपका 139 या 140, टॉप 140 में आपका मेरिट लिस्ट में नाम है अपनी कैटेगरी में, एससी कैटेगरी में, तो आपको ऐसी सीट मिल जाएगी गवर्नमेंट डाइट में। तो ये आपको मैनुअली चेक करना पड़ेगा आपकी मेरिट लिस्ट में। अब 16 को तो 300 कैंडिडेट बुलाए हैं, इसके बाद 17 तारीख को, 17 तारीख को 350 कैंडिडेट्स को बुलाया गया है धर्मशाला में। 650 सीरियल नंबर तक, यानी मोहन लाल सन ऑफ मोहन लाल बाला देवी को ओबीसी कैटेगरी में है ये, स्पोर्ट्स के, इनका स्पोर्ट्स कोटा है, लेकिन 65 मार्क्स है। तो यहाँ तक ये 17 तारीख को इनकी काउंसलिंग होगी। इसके बाद डायरेक्ट 20 तारीख को ही अगली काउंसलिंग होगी। ये तो होगी गवर्नमेंट डाइट के बाद। अगर हम बात करें कि जिनके मार्क्स कम हैं और उनको प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन चाहिए, अब प्राइवेट कॉलेज में दो टाइप की सीट्स होती हैं, एक होती है सब्सिडाइज्ड सीट्स और एक होती है नॉन सब्सिडाइज्ड सीट। अब इनमें डिफरेंस क्या है? ये सब्सिडाइज्ड में फ़ीस जो है वो आधी लगती है और नॉन सब्सिडाइज्ड में फ़ीस डबल लगती है। ओके, फीस का अंतर है सिर्फ, बाकी कोई फ़र्क नहीं है सब्सिडाइज और नॉन सब्सिडाइज में। ये तो होगी गवर्नमेंट डाइट्स। इसके बाद अगर प्राइवेट डाइट्स देखें तो जैसे शांति निकेतन कॉलेज है, यहाँ पे 25 सीट्स हैं सब्सिडाइज कैटेगरी के लिए। ये तो हो गई सब्सिडाइज की। पहले सब्सिडाइज को मिलेगी गवर्नमेंट प्राइवेट कॉलेज में, फिर सब्सिडाइज जब फिल हो जाती हैं तब नॉन सब्सिडाइज सीट्स आती हैं। ओके, तो जितने आपके ज़्यादा मार्क्स होंगे आपको ज़्यादा चांसेस होंगे कि आपको सब्सिडाइज सीट मिल जाए। देखिए सारी सब्सिडाइज सीट हैं, 25, 25 सीट्स सब्सिडाइज सीट हैं। Baba Kripal Das college of education women Paonta Sahib ये सिरमौर में है, लेकिन ओनली फॉर गर्ल्स, ये भी ध्यान रखें।
देखिए यहाँ से शुरू होता है नॉन सब्सिडाइज सीट्स, ये तो सबसे सब्सिडाइज्ड हो गई। Blooms college of education Sundernagar में है ये, मंडी में, सुंदरनगर में मंडी के। इसके बाद शुरू होती है नॉन सब्सिडाइज सीट्स। तो नॉन सब्सिडाइज सीट यहाँ पे लगता है कि सब्सिडाइज, नॉन सब्सिडाइज 25 सीट्स हैं। जैसे यहाँ पे पूरा चार्ट दिया गया है किस कॉलेज में कितनी सीट्स हैं, लगभग सेम सेम ही रहती है सीट्स। ओके, तो यहाँ से आप चेक कर सकते हो, अपनी प्रेफरेंस आप भरेंगे जब। देखिए जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट्स जिनके 50 नंबर हैं उनका मेरिट लिस्ट में नाम होगा, लेकिन जनरल कैटेगरी जिनके 50 से कम मार्क्स हैं उनका मेरिट लिस्ट में नाम नहीं होगा। ओके, 50 मार्क्स पासिंग मार्क्स होते हैं, ये पास होने के लिए चाहिए होते हैं, लेकिन अनरिजर्व के लिए 45 मार्क्स चाहिए होते हैं। तो आपने आप यहाँ पे नोट करेंगे कि यहाँ O B C, S C, S T को यहाँ पे 47, 45 तक यहाँ पे स्कोर होगा। जैसे ये लास्ट एस सी कैटेगरी के हैं, 45 मार्क्स हैं इनके, सुनिधि के, इनकी काउंसलिंग होगी 31/8/2024 को। तो जो भी जनरल कैटेगरी के हैं जिनके 50 मार्क्स हैं, 50 मार्क्स एंड या इसके अबव है, उन्हीं का नाम होगा मेरिट लिस्ट में। और एडमिशन वही ले सकता है जिनका मेरिट लिस्ट में नाम हो। जिनका मेरिट लिस्ट में नेम नहीं होता है अभी तो वो काउंसलिंग अटेंड नहीं, जो काउंसलिंग अटेंड नहीं कर पाते हैं। मेरिट लिस्ट में आपका नाम होना ही चाहिए काउंसलिंग अटेंड करने के लिए। ये तो होगी काउंसलिंग की बात। नेक्स्ट वीडियो में हम बायोडाटा फॉर्म आपको कैसे भरना है उसके बारे में बता देंगे, और इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स आपको क्या ले जाने हैं उसके बारे में भी मैं एक नेक्स्ट वीडियो में आपको पूरी डिटेल में बता दूंगा। ओके, 2 से 3 मिनट की वीडियो रहेगी वो सारी, तो उसमें हम बता देंगे। देखिए ये वीडियो भी लगभग 7 से 8 मिनट की है, तो ज़्यादा लंबी खींच के आधे आधे घंटे की लाइव करके ऐसे टाइम वेस्ट करने से बेहतर है शॉर्ट टाइम में आपको ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन इस चैनल पे मिलती रहेगी। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर कोई आपका डाउट होगा तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा, आपको रिप्लाई करूंगा मैं। एंड ये आप Telegram पे भी हमसे जुड़ सकते हैं, Telegram पे भी आप अपने क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। Thank you so much. Telegram का लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, आप ज्वाइन कर पाएंगे यहाँ पे। WhatsApp चैनल का लिंक भी आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में और फर्स्ट कमेंट में इन दोनों के लिंक आपको मिल जाएंगे, वहाँ से आप डायरेक्ट ज्वाइन कर पाएंगे। Thank you.